हेलो दोस्तों, Let's play Barbie में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर सब लोग अभी सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। यहाँ पर काजल की आँख खुलने लगती है। हाँ, अरे सुबह हो गई है क्या? अरे हाँ, तो सुबह होने वाली है। चलो मैं जल्दी से उठ जाती हूँ, आज तो मुझे स्कूटी सीखना है। <laughs> चलो जल्दी से उठ जाती हूँ तो सब लोग उठ जाएंगे, फिर मुझे नहीं जाने देंगे। ये बोलकर काजल जल्दी से उठ जाती है। अभी तो सड़क पे ज़्यादा भीड़ नहीं होगी, चलो जाके जल्दी से स्कूटी सिखाती हूँ, नहीं तो सिद्धार्थ तो मुझे सीखने ही नहीं देता स्कूटी, बोलता रहता चोट लग जाएगी, चोट लग जाएगी। चलो चलो जाती हूँ, अभी तो सब लोग सो रहे हैं, मुझे कोई नहीं रोक पाएगा। <laughs> आज चाहे जो हो जाए मैं तो स्कूटी सीख कर ही रहूँगी, सब लोग तो हैरान रह जाएंगे। <laughs> चलो चलो जल्दी से जाती हूँ, अभी तो सब लोग सो रहे हैं, मज़ा आ गया। <laughs> सिद्धार्थ सॉरी, मुझे माफ़ कर दो, मैं बिना बताए तुम्हारी स्कूटी लेकर जा रही हूँ। और प्यारी स्वीटी, मैं तुम्हें लेकर नहीं जा रही हूँ साथ में, ठीक है ना? तुम सोते रहो आराम से, मैं तब तक आ भी जाऊँगी स्कूटर सीख के। <laughs> ये बोलकर काजल जल्दी जल्दी जाने लगती है स्कूटर के पास। चलो जाके देखती हूँ चाबी लगी है कि नहीं। अरे वाह, चाबी तो लगी हुई है। <laughs> चलो जल्दी से बैठ के निकल जाती हूँ। और फिर यहाँ पर काजल स्कूटर लेके निकल जाती है सीखने के लिए। अरे अरे, मुझे तो भी अच्छे से चलाना भी नहीं आता है। कोई बात नहीं, मैं आखिरकार सीख ही जाऊंगी। और फिर तभी यहाँ पर पिंकी की आँख खुल जाती है। अरे सुबह हो गई है क्या? अरे हाँ, तो सुबह होने वाली है। चलो अच्छा है, मेरी आँख जल्दी खुल गई है, घर के सारे काम निपटा लूँगी। और फिर ये बोलकर पिंकी जाने लगती है। लगता है भाभी और स्वीटी भी अभी तक सो रहे हैं। अरे ये क्या, यहाँ पर तो स्वीटी अकेले ही सोई हुई है, भाभी कहाँ पर है? वो कहाँ गई इतनी सुबह सुबह? अरे मैं भी ना बाथरूम गई होंगी और कहाँ गई होंगी, चलो एक बार देख लेती हूँ। अरे भाभी तो बाथरूम में नहीं है, फिर आखिर कहाँ गई? घर में भी दिखाई नहीं दे रही, रसोई में भी नहीं है, फिर कहाँ गई आखिर भाभी? कम से कम हमें बता के तो जाना चाहिए था। भाभी भाभी कहाँ है आप? अरे ये क्या, यहाँ पर तो सिद्धार्थ की स्कूटर नहीं है। अच्छा तो भाभी स्कूटी लेके गई है सीखने के लिए। भाभी को तो अच्छे से स्कूटर भी चलाना नहीं आता। चलो मैं सिद्धार्थ जी को जगाती हूँ। यहाँ पर काजल स्कूटर चला रही होती है। <laughs> अरे वाह, मैं तो थोड़ा बहुत सीख गई हूँ, बस थोड़ा सा और चला लो फिर मुझे अच्छे से आ जाएगा। <laughs> सिद्धार्थ तो खामखा ही परेशान हो रहा था, मैं कितने अच्छे से सीख गई हूँ स्कूटर।
अरे अरे हटो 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 हटो, कहाँ?
यहाँ पर एक ट्रक वाला काजल का एक्सीडेंट करके वहां से भागने लगता है। चलो चलो भागता हूँ यहाँ से।
अरे ये क्या, काजल को तो बहुत ही बुरी तरीके से एक्सीडेंट हो गया है। अरे अरे चलो भाई चलो भाई, ये क्या हो गया? अरे बाप रे, इस औरत का तो बहुत ही बुरी तरीके से एक्सीडेंट हो गया है, लगता है किसी ने टक्कर मार दिया है। अरे हाँ तुम, अरे चलो चलो चलो, ये क्या हो गया? अरे बाप रे, ये तो बहुत ही बुरी तरीके से एक्सीडेंट हो गया है। अरे हाँ मुझे लगता है ये इसी गांव की है, मैंने इसे देखा है। अरे हाँ ये तो शायद काजल, अरे हाँ ये काजल ही है। अरे हाँ ये तो इसी गांव की है। आजकल लोग भी ना कैसे टक्कर मार के भाग जाते हैं। बेचारी काजल देखो तो क्या हो गया इसके साथ।
और फिर तभी यहाँ पर चिंकी की मम्मी आ जाती है।
अरे ये तो काजल है, इसका तो एक्सीडेंट हो गया है। बाप रे बाप, ये क्या हो गया? चलो मैं जाके जल्दी से घर वालों को पता के आती हूँ, उन्हें तो पता भी नहीं होगा।
यहाँ पर सब लोग परेशान होके काजल का इंतजार कर रहे होते हैं।
पिंकी जी, काजल भाभी तो अभी तक नहीं आई हैं, कहाँ रह गई? आपने उन्हें जाते हुए नहीं देखा था क्या? पता नहीं कहाँ रह गई।
अरे हाँ मम्मी, चुपके चुपके निकल गई, उन्होंने मुझे भी नहीं जगाया, पता नहीं कहाँ चली गई। अरे स्वीटी बेटा तुम परेशान मत हो, काजल भाभी आती ही होंगी, कहाँ चले जाएंगी, यहीं कहीं गई होंगी सैर पर। और फिर यहाँ पर जल्दी जल्दी चिंकी की मम्मी आ जाती है। हाँ, हाँ, सिद्धार्थ, सिद्धार्थ। अरे चिंकी की मम्मी आप?
हाँ, अरे हाँ वो बात है कि काजल, काजल का एक्सीडेंट हो गया है।
और फिर यहाँ पर चिंकी की मम्मी सबको काजल के बारे में बताने लगती हैं।
चलो चलो जल्दी चलो जल्दी चलो, क्या ऐसा नहीं हो सकता है? मम्मी मम्मी <laughs> चलो चलो जल्दी चलो जल्दी चलो। अरे हाँ जल्दी चलो।
अरे मम्मी आपको ये क्या हो गया है? आपने अपनी आंखें बंद करके क्यों लेटी हुई हैं? जल्दी से उठ जाइए प्लीज मम्मी।
मेरी प्यारी काजल भाभी, आप क्यों गई सुबह सुबह स्कूटी लेकर? ये सब क्या हो गया? सब मेरी गलती है। अगर मैं जगती तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। मैं भाभी को रोक लेती, मैं उन्हें कभी नहीं जाने देती अकेली स्कूटर पर। अरे देखो तो सही, इतनी कम उम्र में काजल कैसे ऊपर चली गई। अब क्या होगा स्वीटी का? मुझे तो बहुत ही टेंशन हो रहा है, कौन उसका ख्याल रखेगा? काजल को स्कूटर चलाना ही नहीं आता था, फिर भी वो चली गई। अरे हाँ तुम सही कह रही हो, अब देखो क्या हो गया है। बेचारी स्वीटी कितनी कम उम्र में कैसे ख्याल रखेगी अपना। देखो तो अपनी मम्मी के लिए कैसे फूट फूट कर रो रही है, मुझे भी रोना आ रहा है, मैं क्या करूं?
ऊपर वाले को ऐसा नहीं करना चाहिए था।
अरे हाँ तुम सही कह रही हो। काजल भाभी आप उठ जाइए ना, क्यों आंखें बंद करके लेटी हुई हैं? आपने बहुत ही बड़ी गलती की है, आपको क्या जरूरत थी स्कूटर ले जाने की? आप मुझे जगा देती, मैं आपको सिखा देता स्कूटी। आपने ये अच्छा नहीं किया।
मम्मी मम्मी उठिए ना प्लीज, मम्मी उठ जाइए ना प्लीज, प्लीज मम्मी उठ जाइए। अरे स्वीटी तुम मत लो, तुम्हारी मम्मी अब नहीं उठेंगी क्योंकि उन्हें ऊपर वाले ने बुला लिया है, पर वो एंजल बन के तुम्हारे साथ हमेशा ही रहेंगी, तुम बिल्कुल भी मत रो और मैं भी तुम्हारा ख्याल रखूंगी।
अरे हाँ मेरी प्यारी स्वीटी, तुम बिल्कुल भी मत रो, मेरे पास आ जाओ, क्यों रो रही हो? चाची मम्मी क्यों नहीं जग रही है? देखो जब अपनी आंखें नहीं खोल रही है, मैं उन्हें कब से बोल रही हूँ। अरे मेरी प्यारी स्वीटी, वो अपनी आंखें नहीं खोलेंगी, हम चाहे कितना भी बोले वो हमारी बातें नहीं सुनने वाली हैं। पर क्यों, मम्मी तो पहले मेरी सारी बातें सुनती थी।
अरे हाँ प्यारी स्वीटी, तुम्हारी चाची सही बोल रही है, वो तुम्हारी बात नहीं सुनने वाली, तुम मत रो, ठीक है ना, चुप हो जाओ, तुम्हारी चाची तुम्हारी सारी बात मानेंगी।
अरे अब आप सब रोना धोना बंद कर दीजिए, जो होना था हो गया, ऊपर वाले की यही मर्जी थी। चलो चलो सिद्धार्थ, अंतिम संस्कार का समय हो गया है, जल्दी से हमें कंधा देना होगा।
और हाँ सिद्धार्थ, तुम इस घर के बड़े हो, तुम्हें ही अंतिम विदाई देनी होगी अपनी भाभी को।
अच्छा ठीक है, आप जैसा कहें। हाँ ठीक है सिद्धार्थ, चलो दो चार लोगों को और ले लेते हैं, अब देर किस बात की है, हमें जल्दी से शमशान घाट पहुंचना होगा।
आप लोग मेरी मम्मी को कहाँ ले जा रहे हैं? मैं अपनी मम्मी को कहीं नहीं जाने दूंगी।
अरे स्वीटी बेटा चुप हो जाओ, मत रो, संभालो अपने आप को, तुम तो बहुत ही बहादुर हो ना बेटा, चुप हो जाओ। मेरी प्यारी स्वीटी। अरे हाँ आप सब मत रोइए, ठीक है ना, जो होना था हो गया है। स्वीटी बेटा तुम भी मत रो, ठीक है ना, ऊपर वाले को यही मंजूर था। भाभी अगर मैंने आपको कभी दिल दुखाया तो मुझे माफ कर देना।
और फिर ये बोलकर सिद्धार्थ काजल का मुंह बंद कर देता है।
चलो चलो मैं भी काजल से माफी मांग लेती हूँ, काजल मुझे भी माफ कर देना। अरे हाँ काजल, मेरा भी कहा सुना माफ कर देना, मुझे भी माफ कर देना काजल। अरे हाँ भाभी मुझे भी माफ कर देना आप।
और फिर यहाँ पर काजल को सब लोग लेकर जाने लगते हैं।
आप सब मेरी मम्मी को कहाँ लेके जा रही हैं? रुक जाइए रुक जाइए, मेरी मम्मी को मत लेके जाइए, मैं नहीं ले जाने दूंगी, रुक जाइए आप सब। अरे अरे स्वीटी, स्वीटी बेटा रुक जाओ, मत रो बेटा, ठीक है ना, आ जाओ मेरी गोद में मेरी प्यारी स्वीटी, तुम बहुत ही अच्छी हो, चुप जाओ मत रो।
पर चाची ये लोग मम्मी को कहाँ लेके जा रहे हैं? अरे कहीं नहीं, तुम मत रो, ठीक है ना मेरी प्यारी स्वीटी। दोस्तों हमारी आगे की कहानी देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।